मैं आप सब का तै दिल से आभार प्रपेट करते हूँ कि आपने राजय साहब की जाने पर जो उपस्तिती रामपूर में दिखा कर ये उनके प्रति प्रेम जताया उसके लिए हम सब परिवार की तरुसे आपका बहुत-बहुत धन्यवाद करते हैं मैं बहुत समय से चारी थी कि आप लोगों से बात करूँ परन्तु हालत ऐसी थी कि मैं इस विशेय पर बात करना मुझे संभव नहीं हो रहा था पर बड़ी हिम्मत जुटा कर आज सब आज आज आपके सामने आई हूँ आप सब जानते हैं पीराजन साब का जाने का दुख केवल हम परिवार वालों को ही नहीं परन्तु समस्त भारत वासियों को सबी कॉंग्रिस के जुड़े से जुड़े लोगों को और खास करके हिमाचल प्रदेश के हर वासी को चाहे वो किसी भी वर्व का था किसी भी पार्टी का था किसी भी उमर का था सबी को बेहद दुख है इस बात का और वाके ही वो ऐसे एक व्यक्ति थे जिनोंने हर व्यक्ति को इतना सने इतना प्यार जताया कि हर व्यक्ति ऐसा महसूस करता है कि हमारे परिवार का ही कोई सगस्या आज हमसे छिन गया है कोई हमारे परिवार का बाप तुल्य व्यक्ति चला गया है अब हमें कोई आसरा देने वाला सहरा देने वाला कौन होगा ऐसा उनके मन में एक प्रशन उठता है इनी बातों का मनन करते हुए चिंतन करते हुए आज मैंने सोचा कि बड़ी हिम्मत जुटा कर आज आपके सामने खड़ी हुई हूँ और मैं समझती हूँ कि मुझे भी आपके साथ इस दुख के घड़ी में जहां मैं आज खड़ी हूँ जितना दुख मुझे या परिवार वालों को है उतना ही या शायद उससे भी ज़्यादा दुख आप सभी हिमाचल वासियों को है मैं आपको आश्वासन देना चाहते हूँ कि आपने कभी भी अकेला महसूस नहीं करना हम परिवार वाले आपके साथ सदा खड़े रहेंगे चाहे वो विक्रमा दित्या है चाहे मैं स्वयम विक्ति गत्तोत पे भी आपको ये आश्वासन देना चाहते हूँ कि आप कभी भी ऐसा महसूस ना करें कि हम आज बे सहरा हो गए हैं आज हम अनात हो गए हैं ऐसा सुनकर मुझे भी बहुत दुख होता है परन्तु मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि हम में आरे दर्वाजे हॉलिलोज का दर्वाजा आपके लिए सदा खुला रहेगा जैसा राजा साब के समय में था वो कोही भ आए वो हर दम उनको अटेंड करके भेजते थे उनका दुख तकलीफ दूर करके उनको घर भेजते थे जो आज लोग इस बात को याद करते हैं कि हमारे को राज साब ने हर व्यक्ति को कितना प्यार और कितना हमारे काम करके हमारे उपर उनके हजारो हजारो एहसान जुटे वे हैं तो मैं आपसे यही कहना चाहती थी कि आपने भी जब भी आप किसी संकट में हो कोई आपका दुख तकलीफ हो कोई भी सहता हमारी तरफ से आपको जुरूर थो तो हम सदा आपके लिए खड़े हैं और जैसा मैंने कहा कि चाहे आप हली लौ जाएं या चाहे विक्तिकत तौर से आप टेलिफॉन पे बात करना चाहें या हमारी से संपर करना चाहें आप कभी भी हमारे से खुले मन से बात कर सकते हैं और हम हर संभव प्रयास करेंगे कि जो भी हमारी तरफ से मदद हो हम उसमें रात दिन आपके साथ खड़े हैं मुझे पुना आप सब से निवे जो भी हमार से संबभ होगा, वो हम खड़े होकर आपका दुख तकलीफ बांट कर उन दुख की घड़ियों को दूर करने का हर प्रयास करते रहेंगे. इसलिए मैं आज आपके सामने आई हूँ और जो मैं समझती हूँ कि आप जब रांपूर आए थे आपने चाहा कि आप व्यक्तिगत तोर से हमें मिले पर अंतु भीड को देखते हुए, महिलाओं को देखते हुए, जो वहाँ पर स्तिती थी, शायद ऐसा हुआ होगा कि मैं आ अगर व्यक्ति को अटेंड करना संभग नहीं हो पा रहा था, तो इसलिए मैं आप से आज पुना ये निवेदन करना चाहते हुए, और आपका दिल से धन्यवाद भी करना चाहते हुए, आपने एक दृष्य जो पूरे विश्व में पूरे विश्व में एक दृष्य गया कि ऐसा एक व्यक्ति जिसके लिए कितना महान फ्यूनरल आप सब हिमाचल परदेश के वासियों ने उनको दिया, उनकी अंतिम बिदाई लोग कंपेर करते हैं कि शाहिए या कोई पैदा हुआ होगा, या शाहिए ऐसा व्यक्ति आने वाले समें बेबी कोई ना होगा, जो इ पत्रकारों ने अकवारों में भी ये लिखा कि रामपूर का मैदान छोटा पड़ा अभी भगदर की विदाई के लिए, ये बात सची है, बहुत से लोग आते और बहुत से लोग उनकी अंतिम यात्रा में साथ देने के लिए, कंदा देने के लिए खड़े होते, परंतु इतनी भीड को देखकर शायद लोग ये समझते थे, कि हमारा जाना संभब नहीं है, और हमारा माँ तक पहुंचना भी संभब नहीं है, और अगर कोई बड़ा मैदान होता, बड़ा जगा होती तो शायद इस से भी ज़्यादा भीड जुकती, आज कुरोने का समय है, ये ब बिमारी को भी नजर अंदाज किया, पर फिर भी लोग पहुंचे चाहे वो रामपुर पहुंचे चाहे उनकी अंतिम यात्रा में उन्होंने भाग लिया, चाहे वो शिमला में भी आये, बहुत से लोग जो महां नहीं पहुंच सके, उन्होंने यहां भी आकर अपनी हमारे बजूर्ग हैं, चाहे हमारे नौजवान बच्चे हैं, चाहे हमारे उससे भी छोटी आयू के बच्चे हैं, सभी को जब उन्होंने इखबर समी, सुनी, तो सभी को बहुत दिल से पीडा हुई, सभी बच्चे कितने घर थे जा ना चुला जला और ना ही उन घरों में कोई पकवान बना, क्यूंके लोग उस दुख की घड़ी में शायद अपना खाना खाना भी ठीक नहीं समझा लोगों ने, और इसी तरह से हर व्यक्ति ने, चाहे वो बड़ा था, बज़र्ग था, छोट सबी ने उस दुख की घड़ी में इस बात का एसास किया कि हम सब एक हैं और हम मिलकर अब एक दूसरे का दुख सुक बांटना चाहते हैं, मैं आप से पुना ये निवेदन करना चाहती हूँ कि आपने कभी भी अपने आपको असहाय नहीं मैसूस करना, ऐसा ना समझना कि आ हमारा कोई दुख सुनने वाला, हमारी तकलीफ को दूर करने वाला, ओ व्यक्ति ऐसा मैं आपको आश्वासन देना चाहती हूँ कि चाहे मैं हूँ, चाहे विक्रमा जिते हैं, एक MLA के नाते, वो भी सदा ततपर है आपकी मदद करने के लिए, आप चाहे किसी भी हमाचल के कोने से आएं, कहीं से भी आएं, हमारे दर्वाजे आपके लिए हर दम खुले हैं, और अगर आप हमें याद करें कि हमने आ सकते आप आओ, तो हम भी आपके घरद्वार में पहुंच कर आपका दुख तकलीफ दूर करने का हर संभब फ्रयास करेंगे, मैं अंत में जितने हमारे चाहे वो माने मुख्य मंत्री हैं, उनका भी धन्यवाद करना चाहते हूं कि उन्होंने भी बहुत बड़ा दिल दिखाकर, वो हस्पताल में जब रासाब थे, वहां भी अपने उपस्तिती दी, उसके बाद वो शिमला भी आए, और उसके बाद वो रामपुर भी के लिए आप, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, और जैसा कि उनके जानने के बार एक स्थिती ऐसी पैदा हुई है, जहां हिमाचल प्रदेश के लोग ऐसा चाहते हैं कि आप जो हमारा मंडी पार्लिमेंट हलके का इलेक्शन होने जा रहा है, उसमें आप आगे आकर हम सब को, पार्टी को मजबूत करने के लिए काम करें, तो उसके बारे में विचार मनन किया जा रहा है, हम विचार वर विमर्श कर रहे हैं, और देखते हैं, जैसी परिस्तिती बनेगी, उसके हिसाब से फिर आगे निर्ने लिया जाएगा, आप सभी का बहुत बहुत और मैं पुना बहुत भारी मन से इस में आप लोगों को एड्रेस कर रहे हूं, पर मैं समझती हूं कि जैसा मेरा दर्द है, वैसे आप सभी का दर्द भी है, इस दर्द की घड़ी में आप सब हमारे साथ खड़े हैं, मैं पुना आप सब का धन्यवाद करते हुए, आप से फिर से निवेदन करना चाहते हूं कि कभी भी अकेला ना महसूस करें, हम सब आपके साथ खड़े हैं, तन्यवाद